नमस्कार न्यूस 24 देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पूजा सुशांत सिंग राजपूत की सुसाइड मिस्टरी में सबसे बड़ी और चौकाने वाली ख़वर सामने आई है सुशांत की इलिविन पार्टनर रिया ने यरप टूर को लेकर बड़ा दावा किया है सुशांत और रिया का ये वही आखरी विदेशी टूर है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसी टूर के बाद सुशांत में अजीबो गरीब तरह के बदलाव देखे गए क्या थे वह बदलाव देखे इस रिपोर्ट में फ्लैक पेंटिंग्स ने बदली सुशांत की इस जिन्दगी ब्लैक पेंटिंग्स देखकर कांपने लगे थे सुशांत होटल में रिया के सामने कांप रहे थे सुशांत इटली में रूद्राक्ष लेकर मंत्र पढ़ रहे थे सुशांत सुशांत, शिव, शनी और सुसाइट का नया राज सुशांत सिंग राजपूत की सुसाइट मिस्टरी में उनकी लिविन पार्टनर रिया चकरवर्ती ने सबसे चौकाने वाला बयान दिया है रिया ने जो कुछ कहा है उसके बाद सुशांत की मौत के केस में सारी दुनिया की निगाहें ब्लैक पेंटिंग्स तलाशने लगी है लेकिन उन पेंटिंग्स से पहले इस बड़ी खबर से जुड़ी चार तस्वीनों पर गौर कीजिए पहली तस्वीर सुशांत और रिया के अक्टूबर 2019 वाले यूरोप तूर की है ये दोनों का आखिरी विदेशी तूर था दूसरी तस्वीर ED दफ्तर में रिया से पूछताच की है रिया ने दवा किया है कि सुशांत इस तूर के दोरान एक पेंटिंग देखकर डर गए थे तीसरी तस्वीर उन ब्लैक पेंटिंग्स की है जिनके बारे में रिया ने दावा किया है कि सुशान्त यूरोब तूर के दोरान इनी पेंटिंग्स को देख कर बदले हुए से नजर आ रहे थे चौथी तस्वीर सुशान्त की शिव साधना की है 2019 में वो अपने घर में काल सर्प की पूजा करते दिखे थे अब आपको सुशान्त की शिव साधना और पेंटिंग के दर को लेकर रिया के दावे की पूरी कहानी बताते हैं रिया का दावा सुशान्त पर ब्लैक पेंटिंग का असर क्या आपने ब्लैक पेंटिंग्स के बारे में सुना है जो लोग मौडल आर्च और एतिहासिक पेंटिंग्स के शौकिंग हैं वो इसके बारे में ज़्यादा अच्छे से जानते हैं क्योंकि सुशान सुसाइट केस में ब्लाक पेंटिंग इस वक्त सुर्खियों में रिया ने इटि को बताया कि सुशान ने इटली में वो रहसिमई ब्लाक पेंटिंग देख ली थी जिसे अमूमन आम तोर पर आम लोगों को दूर रखा जाता है तो क्या वाकई में सुशान के दिलो दिमाग में वो ब्लाक पेंटिंग असर कर गई रिया ने सुशान्त और अपने यूरोप टूर को लेकर पहली बार अजीबो गरीब दावे किये हैं हालनकि उसके बारे में सुशान्त से जुड़े कई करीबी लोग पहले ही बता चुके हैं लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है जब रिया ने सुशान्त की सुसाइड मिस्ट्री को लेकर अपने यूरोप तूर पर कुछ कहा है। रिया के मुताबिक अक्टूबर 2019 के दौरान इटली के एक होटल में सुशान्त, रिया और उनका भाई शौविक ठहरे हुए थे। होटल की दिवारों पर एक खास तरह की पेंटिंग बनी थी, तो इस पेंटिंग को देखकर सुशान्त अजीब सा बरताव करने लगे, वो बहुत देर तक पेंटिंग को भूरते रहे, फिर अचानक धबरा गए। रिया ने AD को बताया, हम लोग इटली के फ्लॉरिंस में छुट्टियां बताने गए थे। यूरोप टूर से लोटने के बाद सुशान्त की बिगड़ी हुई हालत के बारे में उनके कुछ करीबी लोगों ने भी डावा किया था, हालांके उनका कहना था कि यूरोप से आने के बाद उनके विवहार में काफी बदलाब आ गया था। मंत्रों का जाब कर रहे थे सुशान्त, रिया। रिया ने एडी को बताया कि सुशान्त ने इटली के उस होटल में एक खास पेंटिंग देखी थी, वो पेंटिंग स्पेन के मशूर चित्रकार फ्रांसिस को गोया की थी, उस चित्र में सैटर्न यानी शनी की तस्वीर बनी थी, जो अपने ही बच्चे को खा रहा था। रिया का दावा है कि वो अपने भाई शौविक के साथ दूसरे कमरे में थी, जब वो लोटी, तो देखा सुशान्त रूद्राक्ष लेकर कुछ मंत्रों का जाब कर रहे थे और काफी डरे हुए लग रहे थे। तो ठीक तरह से सब कुछ बता नहीं पा रहे थे। रिया के मुताबिक उस रात वो और उसका भाई शौविक सुशान्त के साथ उसी कमरे में सो गए। रहने लगे थे। तो क्या वाकई में सुशान्त के दिलों दिमाग पर इस पेंटिंग का बहुत गहरा असर हुआ था। क्योंकि दूसरी तरह फ्रिया ये दावा कर रही है कि उस पेंटिंग को देखने के बाद ही सुशान्त बेचेन से हो गए, बेचेन होने लगे और साथ ही पहला बदलाव उनके मालसिक हालात पर तब ही देखा गया। सुशान्त शिव के भक्त थे, वो गले में रूद्राक्ष की माला पहनते थे, अपने घर में ही उन्होंने काल सर्प की पूजा भी करवाई थी, जिसका वीडियो वाइरल है। सुशान्त को होटेल की पेंटिंग के बारे में भ्रम हो रहा था, उन्हें समझाया गया कि ये सिर्फ भ्रम है और कुछ नहीं। इसके बाद सुशान्त को उस्ट्रिया के डीटॉक्स सेंटर भी ले गए, लेकिन सुशान्त को वहाँ भी ठीक नहीं लग रहा था और वो चले आए। दो नवंबर को लोटना था लेकिन 28 अक्टूबर को ही हम लोट आए इस ट्रिप से लोटने के बाद उशांत की एनरजी एकदम लो हो गई थी वो घंटो चुपचाप बैठी रहते मुंबई आने के बाद हालात और बिगड गए वो कभी चिलाने लगते तो कभी रोने लगते सुषांत की सुषाइड मिस्ट्री में रिया ने यूरोप के मशूर पेंटर फ्रांसिस को गोया की जिन ब्लैक पेंटिंग का जिक्र किया है वो हमेशा से दुनिया के लिए एक रहस्य और गिल्चस्टी का विशे रही है इन पेंटिंग्स को देखने के बाद सुषांत की मानसिक हालत में बदलाव के कुछ वैज्ञानिक रहस्य भी है दीपक दुबे के साथ ब्यूरो रिपोर्ट यूस्ट्वन्टिफोर नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस्ट्वन्टिफोर